सभी बच्चों को मेरा स्नेह भरा नमस्कार। प्यारे बच्चों, इस समय हम लोग गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित जो रामचरितमानस है, उसके लंका कांड से जो ये उद्धृत किया गया है Lakshman-Murchha Aur Ram का विलाप, जो आपके बुक में है, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। तो सबसे पहले आइए इसका हम लोग वाचन करते हैं, उसके बाद इसका व्याख्या हम लोग पढ़ेंगे। तव प्रताप उर राखि प्रभु जयहु नाथ तुरंत, अस कहि आयसु पाई पद बंदि चलेउ हनुमंत। भरत बाहु बल सील गुण प्रभु पद प्रीति अपार, मन महु जात सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। उहाँ राम लक्ष्मण ही निहारी, बोले बचन मनुज अनुसारी। अर्ध रात गई कपि नहीं आयौ, राम उठाई अनुज उर लायौ। सकहु न दुखित देखि मोहि काऊ, बंधु सदा तव मृदुल सुभाऊ। मम हित लागी तजहु पितु माता, सहेउ विपिन हिम आतप वाता। सो अनुराग कहाँ अब भाई, उठौ न सुनि मम वच विकलाई। जो जन तेहु बन बंधु बिछोहूँ, पितु बचन मन तेहु नहीं ओहूँ। सुत, सुत बिन नारी भवन परिवारा, होहि जाहि जग बारहि बारा। अस विचार जिय जागहु ताता, मिलई न जगत सहोदर भ्राता। जथा पंख बिनु खग अति दीना, मनि बिनु फनि करवर करहीना। अस मम जीवन बंधु बिनु तोही, जो जड़ देव जियावै मोही। जयहु अवध कवन मुँह लाई, नारी हेतु प्रिय भाई गवाई। बरु अपजस सहित जग माही, नारी हानि विशेष क्षति नाही। अब अपलोक शोक सुत तोरा, सही निठुर कठोर उर मोरा। निज जननी के एक कुमारा, तात तासु तुम प्राण आधारा। सौंपे मोहि तुम्हि गही पानी, सब विध सुखद परम हित जानी। उतरु काह दय हूँ तेहि जाई, उठकिन मोहि सिखावहु भाई। बहु विधि सोचत सोच बिलोचन, स्रवत सलिल राजीव दल लोचन। उमा एक अखंड रघुराई, नरगति भगत कृपाल दिखाई। उमा एक अखंड रघुराई, नरगति भगत कृपाल दिखाई।
आइए अब इसका व्याख्या पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, ये उस समय का प्रसंग है जब लक्ष्मण अयोध्या में, सॉरी, लंका में मूर्छित अवस्था में पड़े हुए हैं और सुषेण वैद्य के कहने पर हनुमान संजीवनी लेकर लौट रहे होते हैं। तो अयोध्या में भरत जब उन्हें देखते हैं हनुमान को, तो बिना फण के बाण से उन्हें कोई दैत्य समझ करके मारते हैं और हनुमान ज़मीन पर गिर पड़ते हैं। और दोनों लोगों में जब वार्तालाप होता है तो पूरी स्थिति को समझ करके हनुमान वहाँ से भरत से विदा लेते हैं और कहते हैं, प्रभु हमें बहुत जल्दी जाना है, शीघ्र जाना है, क्योंकि सूर्योदय के पहले हमें लंका पहुँचना है। तो इस प्रकार से हनुमान भरत से विदा ले करके और जा रहे हैं और भरत से कहते हैं कि तव प्रताप उर राखि प्रभु जयहु नाथ तुरंत। कहते हैं तव प्रताप माने आपके प्रताप को, उर राख, उर मन होता है हृदय, हृदय में रख करके हे प्रभु जयहु नाथ तुरंत, मैं अब तुरंत जाना चाहता हूँ कि हे प्रभु मैं आपके प्रताप को हृदय में रख करके, आपके प्रताप को हृदय में रख करके और मैं तुरंत यहाँ से जाना चाहता हूँ, क्योंकि हमें सूर्योदय होने से पहले वहाँ लंका पहुँचना जरूरी है। अस कहि आयस पाई पद बंद चले हनुमंत। अस कह यह कह करके, आयस मन होता है आज्ञा, पाई मने पाकर, पद बंद उनके चरण की वंदना, पद मने चरण और बंद मने वंदना, चले हनुमंत हनुमान चल देते हैं। माने यह कह करके भरत की आज्ञा पा करके उनके चरण की वंदना करके हनुमान वहाँ से चल देते हैं। भरत बाहुबल शील गुण प्रभुपद प्रीति अपार, माने कहते हैं कि भरत बाहुबल यानी बाहुबली भी हैं, शक्तिशाली भी हैं, शील यानी विनम्र भी हैं और गुण गुणवान भी हैं, और प्रभुपद प्रीति अपार, प्रभु श्री राम के चरणों में उनकी अपार प्रीति है। यह सोच करके हनुमान उड़ान भरते समय, संजीवनी लेकर के जाते समय यह सोच रहे हैं और सोच करके मनमहु जात सराहत, मन ही मन उनकी सराहना करते हैं, भरत की सराहना करते हैं। पुनि पुनि मने बार बार, माने बार बार अपने मन में उनकी सराहना करते हैं। कौन? पवन कुमार अर्थात हनुमान। हनुमान भरत की बार बार मन ही मन सराहना करते हैं। और तुलसीदास जी कहते हैं कि वहाँ यानी अब लंका में क्या हो रहा है, आ, कहते हैं कि वहाँ राम लक्ष्मण ही निहारी, और वहाँ लक्ष्मण मूर्छित अवस्था में पड़े हुए हैं, राम उनको बार बार निहार रहे हैं और देख रहे हैं और बोले बचन मनुज अनुसारी, और साधारण मनुष्य के समान वह दीन वचन बोल रहे हैं। साधारण मनुष्य कहने का तात्पर्य है कि श्री राम चूँकि राम भगवान के अवतार हैं और ईश्वर यानी भगवान को सुख या दुख कभी प्रभावित नहीं कर सकता है, लेकिन वह साधारण मनुष्य की लीला कर रहे हैं तो साधारण मनुष्य के समान दीन वचन बोल रहे हैं। आगे कहते हैं कि श्री राम, तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री राम विलाप करते हुए कहते हैं कि अर्ध रात गई कपि नहीं आयो, कि आधी रात चली गई लेकिन कप अर्थात हनुमान अभी नहीं आए। राम उठाई अनुज उरलायो, राम अपने अनुज यानी लक्ष्मण को उनको उनके गोद अपने गोद में उनके सिर को उठा करके और उर लायो अपने हृदय से लगा करके विलाप कर रहे हैं। कहते हैं सकौ न दुखित देखि मोहि काऊं, बंधु सदा तो मृदुल सुभाऊं। कहते हैं कि सकौ मन होता है सकना, न मने नहीं, मने नहीं सकना, दुखित देख मने हे, कहते कि हे लक्ष्मण तुम कभी मुझे दुखी नहीं देख सकते थे। बंधु सदा तो मृदुल स्वभाव, और हे भाई तुम्हारा स्वभाव मेरे प्रति क्या था, बहुत मृदुल था, बहुत कोमल था। यह सोच करके बार बार विलाप कर रहे हैं। राम आगे कहते हैं कि ममहित लाग तजहु पितु माता, कहते हैं कि हे मेरे भाई तुम मेरे हित के लिए, तुम मेरे कल्याण के लिए तजहु पितु माता, माता और पिता को त्याग करके तुम मेरे साथ वन में आए और सहेहु विपिन हिम आतप बाता। विपिन मन होता है जंगल, सहे मने सहे, कि तुम जंगल में आकर के, तुम मेरे साथ वन में आकर के क्या क्या सहे, हिम यानी तुम सर्दी को सहे, आतप धूप को सहे, और वाता मने होता है वायु हवा, तुम हवा धूप और सर्दी को सहन किए। और आगे कहते हैं श्री रामचंद्र जी विलाप करते हुए कहते हैं कि सो अनुराग कहाँ अब भाई, कि हे भाई अब यह प्रेम कहाँ चला गया, अब तुम मुझे छोड़ करके क्यों चले जा रहे हो, तुम मुझे मुझसे क्यों बिछुड़ रहे हो। उठौ न सुनि मम बच बिकलाई, बिकलाई कहते हैं कि मेरे वच मन होता है वचन और बिकलाई मने व्याकुल, तुम मेरे व्याकुल वचन को सुन करके, तुम मेरी व्याकुलता को सुन करके क्यों नहीं उठ रहे हो। श्री रामचंद्र जी आगे कहते हैं जो जनते बन बंधु बिछोहूँ पितु बचन मनते हो नहीं ओहूँ। कह रहे हैं कि अगर मैं यह जानता, जो जनते हूँ, अगर मैं यह जानता कि वन में जा कर के बंधु बिछोहूँ, बंधु से बिछो होगा, बंधु का भाई का वियोग सहना पड़ेगा, तो पितु बचन मनते हूँ नहीं ओऊं। तो जो मेरे पिताजी का वचन सर्वश्रेष्ठ था उसको मैं छोड़ नहीं सकता था, मैं पिताजी के वचन का त्याग नहीं कर सकता था, लेकिन मैं उस पिताजी के वचन को क्या कर देता, त्याग देता। और मनते हूँ नहीं हूँ माने उनका वचन मैं नहीं मानता। आगे कहते हैं कि सुत वित नारी भवन परिवारा, हो ही जाहि जग बारह ही बारह। कह रहे हैं कि सुत यानी पुत्र, वित्त यानी धन, नारी पत्नी, भवन यानी मकान, परिवार यानी परिवार, यानी पुत्र, धन, स्त्री यानी पत्नी, भवन और परिवार, हो ही जाहि जग बारह ही बारह, इस संसार में बारह ही बारह माने बार बार यानी दोबारा प्राप्त किया जा सकता है। यानी पुत्र, धन, स्त्री, भवन और परिवार इस संसार में दोबारा प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन अस विचारहि अस विचार जिय जागहु ताता, मिलै न जगत सहोदर भ्राता। लेकिन इस संसार में सहोदर भ्राता, जगत मन होता है संसार, इस संसार में सहोदर भ्राता, सहोदर भाई दोबारा नहीं मिल सकता है। इसलिए अस विचार रामचंद्र जी यह विचार कर रहे हैं और ये विचार करते हुए जागहु ताता, लक्ष्मण को बार बार जगा रहे हैं कि हे मेरे भाई अब तुम जाग जाओ, नहीं तो तुम्हारे बिना मैं कौन सा मुँह दिखाऊंगा। आगे कहते हैं तुलसीदास जी कहते हैं, जथा पंख बिनु खग अति दीना, मन बिनु फन करवर करहीना। मन कहते हैं जथा पंख, जिस प्रकार से पंख के बिना खग अति दीना, दीन माने होता है असहाय, जिस तरह से पंख के बिना पक्षी असहाय हो जाते हैं, और मन बिनु फनि, मणि माने मणि और फनि माने होता सर्प, और मणि के बिना सर्प असहाय हो जाता है। करिबर कर हीना, करिबर का मतलब होता है हाथी और कर मन होता है हाथ, यानी हाथी का हाथ उसका सूंड होता है, तो सूंड के बिना हाथी जिस तरह से असहाय हो जाता है, उसी तरह से अस मम जीवन बंधु बिनु तोही, कह रहे हैं कि मेरा जीवन भी, हे मेरे भाई, अस मम जीवन, मेरा जीवन भी बंधु बिनु तोही, तुम्हारे बिना उसी तरह से हो गया है। माने श्री रामचंद्र जी कहते हैं कि जिस तरह से पंख के बिना पक्षी असहाय हो जाता है, मणि के बिना सर्प और सूंड के बिना हाथी असहाय महसूस करता है, हे मेरे भाई मेरी स्थिति बिल्कुल उसी तरह से असहाय हो गई है, यानी तुम्हारे बिना मेरी अवस्था उसी तरह से हो गई है।
जो जड़ दैव जियावे मोही, और यह कठोर जड़ मन होता भाग्य, यह कठोर भाग्य भी मुझे अभी तक जिंदा रखा हुआ है। माने तुम्हारा वियोग अभी सह कर भी मैं जिंदा हूँ, यह एक विडंबना ही है कि मेरा यह, यह कठोर भाग्य, मेरा दुर्भाग्य तुम्हारे बिना मुझे अभी तक जीवित रखा हुआ है। आगे कहते हैं जयम अवध कवन मुँह लाई, कहते हैं कि हे मेरे भाई, तुम्हारे बिना मैं कौन सा मुँह लेकर के अवध यानी अयोध्या जाऊंगा, मैं तुम्हारे बिना कौन सा लेकर मुँह लेकर के अयोध्या जाऊंगा, क्योंकि लोग हमारे पर कटाक्ष करेंगे, हमारे पर व्यंग्य करेंगे। क्या कहेंगे? नारी हेतु प्रिय भाई गंवाई, कहेंगे कि तुम अपनी पत्नी के लिए अपने सगे भाई को गंवा करके आए हो, तुम अपने सगे भाई के प्राण को गंवा करके अपनी पत्नी को लेकर के आए हो, तुम अपने सगे भाई को गंवा दिए हो, यह मुझे सहन करना पड़ेगा, इसलिए मैं कौन सा मुंह दिखा पाऊंगा। आगे कहते हैं कि <clears throat> बर अपजस सहते हूँ जगमाही, हा, नारी हानि विशेष क्षति नाई। कह रहे हैं कि नारी हानि विशेष क्षति नहीं, नारी की हानि होने पर कोई विशेष हानि नहीं, क्षति माने नुकसान, कोई विशेष नुकसान नहीं हो सकता है। बर अपजसु सहते हूँ जगमाही, मैं संसार में इस अपजस को सहन कर लूँगा। कौन सा अपजस? माने लोग कहेंगे कि हे श्री रामचंद्र जी, आप तो मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, आप तो बाहुबली हैं, आप तो वीर पुरुष हैं, लेकिन फिर भी आप अपनी नारी की रक्षा नहीं कर पाए, अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर पाए, यानी रावण आपकी पत्नी को हर ले गया, उसके, उसको छुड़ा नहीं पाए। ऐसा अपजस मैं संसार में बर्दाश्त कर सकता हूँ, सहन कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं तुम्हारे बिना लौट करके जाता हूँ अयोध्या, तो उस अपजस को मैं सहन नहीं कर पाऊँगा। आगे कहते हैं अब अपलोक शोक सुत तोरा, सही निठुर कठोर उर मोरा। कह रहे हैं अब तो मुझे लगता है यह अपजस और यह शोक, हे सुत, सुत मन होता है पुत्र, तो छोटा भाई पुत्र के समान ही होता है। तो रामचंद्र जी ममतावश कहते हैं कि हे पुत्र, अब हमें लग रहा है कि यह अपजस और यह शोक, माने तुमसे बिछुड़ने का शोक और जो मेरे ऊपर जो अपजस लगने वाला है, यह दोनों चीज सहे कठोर निठुर कठोर उर्मोरा, अब मेरा निष्ठुर और कठोर हृदय यह सहन करेगा ही करेगा, क्योंकि अब इसका कोई विकल्प नहीं दिख रहा है कि लग रहा है कि यह अपजस और यह शोक हमारा कठोर हृदय सहन करेगा, इसको सहन करना पड़ेगा।
और अयोध्या से वन में आते समय जो घटना घटी उसको सोच करके विलाप करते हुए कहते हैं कि हे मेरे भाई, तुम निज जननी, तुम अपनी माता के एक कुमारा, एक ही कुमार हो। चूंकि माता सुमित्रा के एक ही पुत्र थे ये लक्ष्मण, तो ही बात कर रहे हैं कि तुम अपनी माता के एक ही पुत्र थे, तात तास तुम प्राण आधारा, और तुम अपनी उस माता के प्राण के आधार थे, और अब तुम्हारे बिना मैं कैसे अयोध्या जाऊंगा। फिर आगे सोचते हुए कहते हैं कि जब हम वन को आ रहे थे तो माता क्या कर रही थी, सौंपे सो मोहि तुम्हें गही पानी, सबिद सुखद परम हित जानी। माने सभी प्रकार से मुझे परम हितैषी जान करके, सभी प्रकार से सुखद जान करके, तो और तुम्हारे गही माने होता है पकड़ कर, पानी माने होता है पानी, पानी का जो एक तद्भव रूप है पानी, तो पानी मन हाथ होता है, माने तुम्हारा हाथ पकड़ करके हमें सौंप करके कहती हैं कि हे राम, मैं लक्ष्मण को तुम्हें सौंप रही हूँ। आगे कहते हैं, उतरु काह दयहूँ तेहि जाई, उठ किन मोहि सिखाऊं भाई। अब तुम ही बताओ, उतर मन उत्तर, काह देव मन कौन सा दूंगा, तेहि जाई वहां जाकर मन अयोध्या जाकर, अयोध्या जाकर मैं कौन सा उत्तर दूंगा, उठ किन मोहि सिखाऊं भाई। हे मेरे भाई, तुम अब उठ करके तुम मुझे बताओ, सिखाओ, मैंने तुम्हें, तुम मुझे ये जवाब दो कि मैं कौन सा उत्तर जा करके दूंगा। आगे कहते हैं कि बहुविधि सोचत सोच विमोचन, बहुविधि सोचत सोच विमोचन, करें इस प्रकार से अनेक प्रकार से वह सोच कर रहे हैं और सोच करके विलाप कर रहे हैं, जबकि प्रभु श्री राम क्या है, सोच विमोचन है। सोच विमोचन मतलब क्या है, वह दुख रहित हैं। क्योंकि ईश्वर के अवतार हैं तो ईश्वर को कभी दुख छू ही नहीं सकता है, वह सुख और दुख से बिल्कुल अलग रहता है, बिल्कुल निर्विकार रहता है। तो कहते हैं कि जो प्रभु सोच विमोचन थे, जो दुख रहित थे, वह अनेक प्रकार से दुखी हो रहे हैं और दुख उनको इस तरह से प्रभावित कर रहा है कि स्रवत सलिल राजीव दल लोचन। राजीव का अर्थ होता है कमल, दल मन होता है पंखुड़ी, लोचन मन होता है नेत्र यानी आँख। तो उनके कमल के पंखुड़ी जैसे नेत्रों से सलिल मन होता है जल, स्रवत मन होता है बहना, माने जल बहने लगा अर्थात आंसू बहने लगे। उनके कमल जैसे नयनों से, कमल जैसे नेत्रों से आंसू बहने लगे। उमा एक अखंड रघुराई, नरगति भगत कृपाल दिखाई। कहते हैं कि तुलसीदास जी कहते हैं, चूँकि यह प्रसंग शंकर जी अपने पत्नी पार्वती जी को सुना रहे होते हैं, तो यहाँ इस पंक्ति में तुलसीदास जी कहते हैं कि शंकर जी अपनी पत्नी पार्वती से या उमा से कहते हैं कि एक अखंड रघुराई, रघुराई अर्थात श्री रामचंद्र जी अखंड हैं, यह इनको किसी प्रकार का कोई दुख, कोई संताप नहीं प्रभावित कर सकता है, बिल्कुल अखंड हैं, यह अविनाशी हैं। लेकिन नरगति भगत कृपाल दिखाई, लेकिन ये भक्तों पर कृपा करने वाले, भक्तों के लिए कृपालु हैं, इसलिए उन्हें नरगति माने मानवीय लीला को दिखा रहे हैं। चूँकि मानव के रूप में अवतार लिए हैं, इसलिए वो भक्त वत्सल प्रभु श्री रामचंद्र जी जो भक्तों पर हमेशा कृपालु रहने वाले हैं, अपनी नरलीला को दिखा रहे हैं। तो इस तरह से आज के वीडियो में हम लोग इतना ही व्याख्या पढ़ेंगे। अब इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में इसके शेष अंश की व्याख्या पढ़ेंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं। आप लोगों को एक बार पुनः नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।